old pension स्कीम का लाभ मिले, इसको लेकर दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने राज्यसभा में मांग की है। दीपेंद्र सिंह हुड्डा हमारे साथ हैं। दीपेंद्र जी, आपने मांग की है कि OPS का लाभ अर्धसैनिक बलों को मिले, क्या इसके फायदे आपको दिख रहे हैं?
देखिए, जब देश में 2003 में वाजपेयी सरकार OPS को खारिज करके और एनपीएस की नीति लेके आई थी तो उसकी नोटिफिकेशन में एक चीज़ लिखी हुई थी कि आर्म फोर्सेस को OPS ही मिलेगा। उसको आने वाले समय में फिर कहीं ना कहीं जो आर्मी, नेवी और एयरफोर्स को तो OPS में रखा गया, लेकिन जो हमारे अर्धसैनिक बल हैं सीआरपीएफ, बीएसएफ, सीआईएसएफ, आईटीबीपी, इनको OPS के दायरे से निकाल के इनको एनपीएस में ले आया गया। अब ये जो फोर्सेस हैं ये भी भारत देश के सशस्त्र बलों में इनकी गिनती है, ये भी भारत देश के आर्म फोर्सेस हैं। इस बात को लेकर बहुत लंबा इनका आंदोलन चला और अब दिल्ली उच्च न्यायालय ने दो हफ्ते पहले एक अपने जजमेंट में ये कहा कि भारत सरकार सारे अर्धसैनिक बलों को ओल्ड पेंशन स्कीम का लाभ दे और आठ हफ्ते का समय सरकार को देने का काम किया कि आठ हफ्ते में सरकार इसको लागू करे, लेकिन सरकार अभी चुप है। सरकार सरकार शायद सुप्रीम कोर्ट में अपील पे जारी है। तो आज सरकार, मैंने जो नोटिस दिया, जो आज ज़ीरो आवर के अंदर हमारा संसद में मैंने जो बात उठाई वो यही थी कि हमें इनको ना, इनकी अपील पर नहीं जाना चाहिए, दिल्ली उच्च न्यायालय का फैसले को यूं का यूं सरकार माने और सारे अर्धसैनिक बलों को भी ओल्ड पेंशन स्कीम का लाभ सरकार दे, और केवल उनको नहीं, प्रदेश सरकारों को भी, प्रदेश सरकार के कर्मचारियों को और केंद्र सरकार के कर्मचारियों को भी OPS का लाभ मिलना चाहिए। और जो है जैसे haryana में हमारी मांग रही है तो haryana में या तो सरकार बीजेपी करेगी, नहीं तो आने वाले समय में हमें अगर मौका मिलेगा तो हम करने का काम करेंगे।
अगले साल haryana में विधानसभा चुनाव है। जिस तरह से हिमाचल में OPS का मुद्दा गरमाया गया था चुनावों के दौरान, क्या haryana में भी कांग्रेस इस मुद्दे को गरमाएगी?
बिल्कुल, ये महत्वपूर्ण मुद्दा है। इस मुद्दे को जो है हम प्रदेश के कर्मचारी की के हम साथ हैं, या तो बीजेपी लागू करे, नहीं तो हम आने वाले समय लागू करने का काम करेंगे,
haryana में अगर कांग्रेस की सरकार बनती है तो कांग्रेस OPS लागू करेगी?
निश्चित तौर से लागू करेंगे।
तो दीपेंद्र सिंह हुड्डा का दावा है कि जब haryana में OPS लागू करने की मांग वो लगातार कर रहे हैं, संसद में भी अर्धसैनिक बलों को OPS देने की मांग इन्होंने की है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा की तरफ से चूंकि लगातार OPS की मांग haryana में की जा रही है, दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने भी अब संसद में ये मांग की है। दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने यह भी दावा कर दिया है कि अगले साल विधानसभा चुनाव अगर कांग्रेस जीतती है तो haryana में वो OPS लागू करेंगे। कैमरामैन प्रियदर्शन के साथ दिल्ली से Surya Samachar के लिए विनय सिंह।